अस्सलाम वालेकूम, आज हम बनाने वाले हैं चिकन निगेट्स प्रेट स्लाइडर ये लेप्टूर प्राई चिकन निगेट्स हैं, इसको हम कट कर लेंगे हम ने निगेट्स को क्यूब्स में कट कर लिया, अब हम इसके लिए मसाला बनाने वाले हैं सॉस पैन में हमने वन टी स्पून लसन डाल दिया था, दो टेबल स्पून तेल, लसन ब्राउन हो चुका है, तो अब हम इसमें हाप कप स्वीट कॉन डाल देंगे, अब हम इसमें मिक्स विजटेबल डाल देंगे, गाजर, शिमलामरिच, बनगू पी, अब हम इसको चार से पांच मिनदर तक पकाएंगे, चार से पांच मिनट हो चुका है, तब हम इसमें वन टेबल स्पून मेदा डाल देंगे, अब हम इसमें मेदाची से मिक्स कर लेंगे, ताकि मेदे का कच्चापन हतम हो, हस्बेजाई का नमक, वन टीस्पून ओरेगानो, वन टीस्पून चिकन पाउडर, हाफ टीस्पून का ले मिल्च पाउडर, अब हम इसको चिसे मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें एक कप दूद डाल देंगे, वन टीस्पून कुटा हुआ लाल मिर्च, अब यह तयार हो चुका है, हमने बेकिंग ट्रे को ग्रीस कर लिया, नीचे हमने ब्रेट स्लाइस रख दिया, अब हम इसकी उपर चॉप नेगर्स टाल देंगे, अब हम इसकी उपर मुजरेला चेडर चीज डाल देंगे, अब हम दूसरा लेएर लगाएंगे ब्रेट का, दूसरे लेएर भी हमने चुकन नेगेट्स, मुजरेला चेडर चीज डाल दिया, हम आवन में बेक कर रहे हैं, आप चाहे तो पतीले में भी बेक कर सकते हूँ, अब हम इसको बेक करेंगे, साथ से आठ मिनट तक, 150 सेलसियस पर, ये बेक हो चुका है, हमने निकाल दिया, चिकन नेगेट्स, ब्रेट स्लाइडर तैयार हो चुका है, ये बहुत आसान है, आप भी ट्राइ कीजिए, चिकन नेगेट्स जरूरी नहीं है, आप विजटेबल से भी बना सकते हो, या लेट ओवर गोश से भी बना सकते हो,